Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो Python programming को ले करके Python में एक सवाल है, सवाल क्या है देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये question में num में 1 रखा गया है, और यहाँ कहा गया while num is less than equal to 20, यानि नम जो है less than equal to 20 रहेगा, यानि या तो equal to तक जाएगा, ये less than तो ही है लेकिन equal to भी दिया ग आजाता है, divide करने पर 2 से, तो आप num को print करा दीजे, फिर एक जोड दीजे, तो ऐसे में होगा क्या, 1 लिखा हुआ ये, 1 को अगर 2 से हम divide करते हैं, ज़रा देखिएगा, 1 को अगर हम divide करते हैं 2 से, तो ये पुरा-पुरा तो divide होगा नहीं, तो इसलिए यहाँ पर 1 print नहीं ह होगा, लेकिन 2 जो है, 2 से पुरा-पुरा divide होजाएगा, इसलिए 2 print होगा, फिर 3 divide नहीं होगा, इसलिए 3 print नहीं होगा, तो फिर क्या print होगा, 4 पुरा-पुरा divide होजाएगा 2 से, और result जो है, 0 आ जाएगा, इसी वैसे 4 print होगा, फिर 5 नहीं डिवाइद होगा, 6 तो यहाँ पर 20 भी मैं दे देता हूँ और अब इसको चला के देखते हैं कि यही output में आ रहा है कि नहीं आ रहा है तो एक वर F5 करते हैं, enter करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं, same यही output आ रहा है देख लिए, यह output यह एक दम match करता हुआ, same आ रहा है ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि यहाँ पर 2 से divide होकर 0 लाना है और उनी उनी numbers को check करना है आप तो, यहाँ पर पहले 1 है यहाँ पर increment होगा तो यह 1 बज़ जाएगा 2, 2 जब पुरा-पुरा divide होजएगा तो 2 को यह print करनेगा लेकिन जब 2 increment होगा तो बनेगा 3 और 3 जो है 2 से पुरा-पुरा divide होकर 0 नहीं आएगा लास्ट में तो इसलिए 3 को print नहीं करेगा 4 को करेगा तो सिर्फो even numbers को ही print करेगा इसी वज़े से ठीक है